खबर रीवा से है, जहां जिले के जवा जनपद अंतर्गत ग्राम पंचायत कोनी में करोड़ों का भ्रष्टाचार सामने आया है। जहां गौशाला की बनी दीवार पूरी तरह से ध्वस्त हो गई, वहीं अमृत सरोवर को जोत कर खेती की गई है तथा वृक्षारोपण पूरे गांव पंचायत में दिखाया गया है, जहां एक भी वृक्ष नहीं है। पीसीसी सड़क पर लाखों बिना कार्य कराए राशि को आहरित कर लिया गया। वहीं कुछ बनी पीसीसी सड़क घटिया किस्म की बनाकर कॉलम पूर्ति कर दिया गया, जो चंद दिनों में ध्वस्त हो गई। मेड़ बांधान के नाम पर भी पंचायत की राशि का दुरुपयोग करने की बात सामने आई है। वहीं शासन की अति महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ उठाकर राशि का भरपूर दुरुपयोग किया गया। इस संबंध में लालमणि साहू ने जनपद सीईओ एबी खरे, जिला पंचायत सीईओ व जिला कलेक्टर को पत्र के माध्यम से शिकायत दर्ज कराई, पर आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई। वहीं ग्राम पंचायत कोनों में बनी आधी अधूरी गौशाला की खड़ी दीवार गिरकर ध्वस्त हो गई, जिसमें तीन लाख पचास हजार की राशि निकालकर तत्कालीन सरपंच सचिव जीआरएस और उपयंत्री ने बंदरबाट कर लिया है। वहीं गौशाला को निजी भूमि में बनाकर अपने खास लोगों को लाभ पहुंचाने का काम किया गया है। वहीं शिकायतकर्ता लालमणि साहू, राजकुमार दयाशंकर, अवधेश तिवारी, नीलेश साहू का कहना है कि जनपद सीईओ एबी खरे ने कोनी ग्राम पंचायत की गौशाला और अमृत सरोवर की जांच करने के लिए एक टीम बनाई है, जिसमें बीओपी जवा इंद्र मोहन मिश्रा, सहायक यंत्री अमूल खरे, नागेंद्र सिंह, एपीओ राजेश साकेत उपयंत्री को 16 सितंबर के अंदर जांच कर प्रतिवेदन देने की बात कही है। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि ग्राम पंचायत में चारों तरफ भ्रष्टाचार का अंबार लगा हुआ है। अगर प्रशासन सही तरीके से जांच करे तो करोड़ों का घोटाला सामने आएगा। ग्राम पंचायत में पात्र हितग्राही को कोई लाभ नहीं मिल पा रहा है। ग्राम पंचायत के सचिव जीआरएस अपने चहेते लोगों को चिन्हित कर लाभ पहुंचाने का काम कर रहे हैं। गरीब जनता को जनपद का चक्कर लगाना पड़ रहा है, वहां भी कोई सुनने वाला नहीं है। अब देखना यह है कि जवा जनपद के सीईओ द्वारा गठित टीम कब तक में किस तरह निष्पक्ष जांच करती है, यह जनता के बीच में चर्चा का विषय बना हुआ है। वहीं ग्रामीण का कहना है कि अगर प्रशासन निष्पक्ष जांच कर दोषियों पर कार्रवाई नहीं करती तो जिला मुख्यालय में आमरण अनशन पर बैठेंगे।
आपके नाम?
लालमण साहू।
आपके ग्राम पंचायत में क्या समस्या है?
अरे समस्या तो साहब बहुत बड़ी है। गौशाला बना है, रुपया बहुत करोड़न के घोटाला कर दीन, बना कुछ नहीं है, गौशाला सब ध्वस्त है, कुछ ना अमृत सरोवर बना है, कुछ नहीं है, उसमें फसल बोई जाती है, आदमी सब परेशान है। मेड़ बंधन बना है, सब कागज़ में बने हैं और ये रोड पीसीसी बनी है, सब उखड़ गई है, चार महीना के अंदर सब गिट्टी अलग हो गई। पूरा इतना बड़ा घोटाला करोड़ों से अधिक के है, कोई सुन वहाँ नहीं है। हम जनपद में जवा सीओ को अर्जी दिए और कलेक्टर साहब को दिए हैं, जनपद जिला सीओ को दिए हैं, कोई आज तक सुनवाई नहीं है। एक कलेक्टर साहब के यहाँ से यहाँ आदेश आया है, कमेटी गठित है, उसमें चार लोग कमेटी में गठित है सोलह तारीख को, पर उसमें रोक लग रहा है कि ये जांच ना हो चाहिए। तो
आप प्रशासन से का चाहित हैं?
प्रशासन से चाहे तो साहब की ये जांच हो, सही जांच हो।
ग्राम पंचायत कोनी में बहुत सारी समस्या हैं, जैसे रोड हो गई, गौशाला बनी है लेकिन कागज़ों में बनी है, थोड़ा कुछ कार्य हुआ है उसमें, लाखों घोटाला कर दिया गया उसमें, लेकिन काम कुछ भी नहीं हुआ। और रोड में भी काम लगा, पीसीसी बनी है लेकिन वो भी बराबर काम उसमें भी नहीं हुआ, पैसा निकाल लिया गया लेकिन काम उसमें थर्ड क्वालिटी किया गया है। और बहुत सारी समस्याएं हैं लेकिन उसमें कोई समाधान आज तक नहीं हुआ। हम लोगों ने बहुत सारी शिकायतें की यहाँ से जिला कलेक्टर, जिला सीओ और जनपद सीओ, लेकिन आज तक जांच ही नहीं हुई। वहाँ जांच करने कोई जाता नहीं, जांच करने मतलब जांच करने के लिए बोला जाता है तो वहाँ कोई ना कोई ऑब्जेक्शन ले लेता है कि नहीं जांच ना हो, या फिर किसी कारणवश पता नहीं क्या होता है, जांच नहीं हो पाती है। इसलिए हम लोग आए हैं और जनपद सीओ जी से मिले कि इसके मतलब कार्रवाई हो और इसमें जांच हो और हम लोग की जो भी सारी समस्याएं हैं उसका समाधान निकले और जो भी ये घोटाला और भ्रष्टाचार कर रहा है उसके तहत कार्रवाई होना चाहिए।